हेलो फ्रेंज वेलकम टू माई चैनल सहरीन्स रेशिपी आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी एक्टू पप्कॉन का जो मैजिक बाटर का फ्लेबर होता है वो कैसे करना है तो प्रेशर कोकर मैं एकदम एजी तरीकेशे में करके दिखाऊंगी चलो मैं दिखाती हूँ आप लोग पहले पेशड़ कुकर जो होता है सीती और जो रबर होता है उसको निकालना पड़ेगा इन पॉप्कॉर्ण को करने के लिए मैं पेशर कोकर के सीती और रबर अलग कर दिया फिर इसमें मैं पेशर कोकर को ऐसे ही छोड़ दूंगी ठीक है गैस का फ्लेम और मैंने पहले शेही कर दिया था इसलिए ये गड़म भी हो गया अब इन में डालूंगी में पॉपकॉर्ण का जो एक्टू पॉपकॉर्ण का पाउच है उसमें ही सब है मसाला वगेरा सब कुछ है कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है सिर्फ ये खोल के काट के आप लोग प्रेशर कुकर में डाल देना प्रेशर कुकर गरम होना चाहिए वो जरूरी है मैंने मीदियम जो प्रेशर कुकर ये वही लिया क्योंकि मैंने 10 रुपे का पॉपकॉर्ण एक टू पॉपकॉर्ण का पाउच लिया था आपको ये जरूरी है कि प्रेशर कुकर थोड़ा मतलब जो होता है बड़ा होना चाहिए आप 30 रुपीज का पॉपकॉर लेता है तो आपको बड़ा वाला प्रेशर कुकर में डाल के करना होगा एकदम चलाना होगा ऐसे हाता चलाना होगा नहीं चलाएंगे तो ये नीचे से लग जाएगा तो ऐसे ही चलाना होगा यह पॉपकॉर्ण आपको 3 मिनिट में हो जाएगा मतलब 3 मिनिट से लगेगा मेरा पॉपकॉर्ण फूट रहा है अब प्रेशर कुकर की जो सिटी है वो लगाना परेगा लगा दिया आप फूटने की आवाज आएगा फूटने की आवाज बंद हो जाएगा तो मतलब पॉपकॉर्ण हो जाएगा और जरूरी बात है इसमें थोड़ा बहुत बीच बीच में इसको शेक करना परेगा प्रेशर कुकर को शेक करना परेगा नहीं तो नीचे लग जाएगा इसलिए शेक करना जरूरी है अब फूटने की आवाज बंध हो गया फिर इसको थोड़ी देर के बाद खोलना चाहिए मैंने खोल भी दिया देखो कितना सुन्दर हुआ और कलर भी आया बटर का एकदम फ्लेवर वाला एकदम सही आया आप लोग देख सकता है कितना शुन्दर आया है यह आप लोगों से मैं समाच आती हूँ इस बात कि मैं हिंदी में हिंदी उतना अच्छी से नहीं आता मेरे को फिर भी आप लोग के लिए मैं हिंदी में ट्राइ कर रही हूँ हिंदी में यही मेरा फर्स्ट वीडियो है अच्छे लगे हो तो लाइक शेयर जरूर करिए थैंक यू वैचिंग मैं फूल वीडियो